करनाल के गांव छपरा जागीर में दो पक्षों में मामूली बात को लेकर हुए विवाद में एक पैंसठ वर्षीय बुजुर्ग व्यक्ति की मौत हो गई, जिसमें पुलिस ने मृतक के बेटे की शिकायत पर महिला समेत चार लोगों पर हत्या का मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। मृतक के बेटे सतबीर सिंह ने पुलिस को दी अपनी शिकायत में बताया कि हमारी गली में पशुओं को टीका लगाने के लिए एक शिकंजा रखा हुआ है, जिसे मेरे पड़ोस में रहने वाले मेरे चचेरे भाई सुरेंद्र पुत्र कलीराम ने रविवार को सुबह करीब आठ बजे मेरे खेत के सामने गड़वाने की कोशिश की, जिस पर उसने ऐतराज जताते हुए ऐसा करने नहीं दिया, लेकिन उसने इस बात की बहस करते हुए उसे कहा कि वह उसे देख लेगा और वह वहां से चला गया। जिसके बाद शाम को करीब आठ बजे पैंसठ वर्षीय उनके पिता रामकुमार की गली में टहल रहे थे और तभी वह अपनी दुकान से बाहर गली में आ गया था। इसी दौरान सामने से सुरेंद्र, उसकी पत्नी पिंकी और उसके दोनों बेटों शिवम व युवराज हाथों में लाठी डंडे लेकर आ गए और अचानक से उसके ऊपर हमला कर दिया। और उसके पिता रामकुमार ने उसे बचाने का प्रयास किया तो पिंकी, शिवम और युवराज ने उसके पिता के हाथ पैर पकड़ लिए और सुरेंद्र ने उसके पिता के हाथों से गला दबा दिया, जिससे उसके पिता की मौत हो गई। इस मामले को लेकर सदर थाना एस एच ओ बलजीत सिंह ने बताया कि छपरा जागीर में दो पक्षों में किसी बात को लेकर आपसी झगड़ा होने का मामला सामने आया, जिसमें पैंसठ वर्षीय बुजुर्ग रामकुमार की मौत हो गई और चार लोगों पर हत्या का मामला दर्ज कर लिया गया है। जांच अभी जारी है।
नमस्कार, Samachar Express देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रिपोर्टर सोहन पोड़िया। और इस वक्त हम मौजूद हैं करनाल के कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज के मोर्चरी हाउस के सामने, जहां पर गांव छपरा से एक भैंस के जो शिकंजा होता है उसको लेकर विवाद हुआ। उसके बाद चार लोगों ने एक रामकुमार नाम के पैंसठ वर्षीय व्यक्ति पर हमला किया, जिसमें घायल होने के बाद उनकी हॉस्पिटल ले जाते वक्त मौत हो गई। और उसी के चलते फिलहाल जो परिजन है वो करनाल के मोर्चरी हाउस में पहुंचे हैं। जी, क्या कुछ पूरा मामला था, क्या हुआ, थोड़ा जानकारी दे दीजिए।
मेरा नाम सतबीर है, छपरे गांव का रहने वाला हूँ। हमारे यहाँ एक भैंसों के लिए एक शिकंजा रखा था। ये मेरे ताऊ का लड़का था जिसने मेरे फादर साहब को गला घोट के मार दिया। वो सुबह लगे कहने कि भाई ये शिकंजा मैं यहाँ अपने यहाँ उनकी भैंस दूध नहीं दे रही थी, भाई इसमें खड़ा करके हम निकाल लें। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, साझला काम है और कर लो आप। तो वो मेरे घर के सामने ही गाड़ने लग गया। मैं लगे कहने महा भाई ये यहाँ ठीक नहीं है, न्यू का गड़ेगा तो यहीं गड़ेगा, नहीं वैसे नहीं हम वो करेंगे। हमारी सुबह इस बात को लेके थोड़ी बहुत तकरार हुई और हम चले गए। फिर वो शाम को अपने बेटे को लेके, अपनी वाइफ को लेके फिर वहीं गाड़ने लग गया। वहाँ पे मेरे फादर साहब आए, वो लगे कहने भाई जब आपको मना किया था तो आप ये फिर क्यों गाड़ रहे हो? उनका दिक्कत तेरा टाइम आ लिया और तो ऐसे नहीं मानने का। उसने अपने लड़कों के साथ मेरे फादर साहब को पकड़ा और उसका गला दबा के उसको वहीं मार दिया। मैं तब तक आता रहा, उनको छुड़वाता रहा, तब तक वो पूरे हो गए थे।
कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं है कि पुरानी रंजिश भी हो आप लोगों?
ना, क्योंकि चचेरा भाई है मेरा, कभी कोई वो नहीं, सारा एक एक उनके अंदर मतलब एक अहंकार ही ऐसा हो रहा था कि भाई जैसे मैं ही हूँ, मेरे बच्चे ही हैं सब कुछ। वो कभी भी ये चीज़ नहीं करता था कि भाई सबके साथ मिल के रहें या वो करें। उसकी वाइफ हर महीने मतलब एफ I R किसी ना किसी की कराती रहती थी गांव में, और उनका मतलब बिहेव अच्छा नहीं था हमारे साथ भी। किसी चार लोग थे।
कितने लोग थे जो हमला किया? तो उसके बाद जिस तरह से घायल होने के बाद आप हॉस्पिटल लेके गए, कहाँ गए, कैसे क्या रहा?
बस वहाँ पे जब आ, मेरे फादर साहब के मूत्र विसर उसका लैटरिन और बाथरूम उसी में निकल गया, तो हम उसको उठाया। वो उस टाइम सांस ले रहे थे खींच के, तो दो तीन सांस लिए। हम गाड़ी में जिस टाइम बैठे यहाँ तक आए, डॉक्टरों ने उसको मृत घोषित कर दिया।
आपने लिखित शिकायत दी?
हाँ, रात हम सदर थाने में बलजीत एस एच ओ तुरंत मौके पे पहुंच गए थे वो, और उन्होंने एफ I R दर्ज करके उनको रात ही अरेस्ट कर लिया था चारों को।
जी। तो फिलहाल जो है परिजनों का साफ तौर पर यही कहना है कि मामूली बात को लेकर हुए झगड़े में चार लोगों ने हमला किया, जिसमें पैंसठ वर्षीय राम कुमार की घायल होने से मौत हो गई। और परिजनों का ये भी कहना है कि मामले को लेकर पुलिस प्रशासन को भी शिकायत दी गई है, जिसमें पुलिस प्रशासन ने तत्काल कार्रवाई करते हुए कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया है।
कल शाम को हमें सूचना मिली थी, रात को करीब नौ दस बजे के आसपास, कि छपरा जागीर गांव है, वहाँ झगड़ा हुआ है। चचेरे भाई हैं आपस में, कोई उनके घर के बाहर जो जगह है यूज़ करने की, उसको लेकर पशुओं को बांधने की या उनका इलाज करने के लिए एक शिकंजा वहाँ रखा हुआ है, जिसमें कई बार पशु बीमार होने पे टीका वगैरह लगाना या इस तरह की कोई भी कार्रवाई हो तो वो करते थे। उसको वहाँ रखने के चक्कर में दोनों में आपस में विवाद हुआ और झगड़ा हुआ, मारपीट हुई। उसके बाद राम कुमार नामक व्यक्ति हैं जो पैंसठ वर्ष के थे, उस झगड़े के दौरान उनकी मृत्यु हुई है। कंप्लेनेंट द्वारा आरोप लगाया गया है कि जो मेरे चचेरे भाई हैं और उसकी मैडम और उसके बच्चे, इनके द्वारा मेरे पिताजी को चोटें मार के और मारा गया है। उनकी कंप्लेंट लेके उन पे एफ I R registered कर दी गई है और अब पोस्टमार्टम करवा के आगे नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी।
उसी के चलते फिलहाल जो है पुलिस मामले की जांच कर रही है। कैमरा सहयोगी सन्नी चौधरी के साथ सोहन पोड़िया, Samachar Express, करनाल।